नमस्कार बच्चों, आज हम अवतरण पर आधारित अर्थ ग्रहण संबंधी प्रश्न करेंगे। ये सभी प्रश्न बहुविकल्पीय प्रश्नों को हल करने के काम आते हैं। इसमें प्रश्न क्या है, अवतरण में निहित भावार्थ स्पष्ट कीजिए। यहाँ पर कविता जो है दंतुरित मुस्कान के अवतरण पर आधारित पहला प्रश्न है यह। तो इसका उत्तर इस प्रकार से लिखेंगे, कवि ने अपने बच्चे की सुंदर दंतावली को देखा था और उसकी मुस्कान पर मुग्ध हो उठा था। वह अपनी पत्नी के प्रति आभारी था कि उसकी अनुपस्थिति में उसने बहुत अच्छे तरीके से बच्चे का पालन पोषण किया था। प्रश्न ख है, बच्चे की दंतुरित मुस्कान और कवि के बीच माध्यम कौन बना था? बच्चों की दंतुरित मुस्कान और कवि के बीच माध्यम कवि की पत्नी बनी थी। प्रश्न ग है, किस अवस्था में कवि अपने बच्चे को ना देख सका? जब वह बिल्कुल छोटा था तो वह अपने बच्चे को नहीं देख सका था और काफ़ी लंबे समय के बाद अपने घर पर आया था। प्रश्न घ है, कवि ने किसे धन्य माना है और क्यों? कवि ने अपनी पत्नी को धन्य माना है क्योंकि उसने अपने बच्चे को पालने के लिए, उसके बच्चे को पालने के लिए कार्य किया था और यही कारण है कि वह अपार प्रसन्नता को प्राप्त हो रहा था। प्रश्न ड है, कवि ने स्वयं को क्या माना है? कवि ने स्वयं को चिर प्रवासी माना था क्योंकि वह लंबे समय के बाद वापस अपने घर लौटा था। प्रश्न छ, माँ अपने बच्चे का पालन पोषण क्या खिलाकर करती रही थी? माँ अपने बच्चे का पालन पोषण दही, घी, शहद और दूध के योग से बने पंचामृत से करती रही थी। प्रश्न छः, मधुपर्क में निहित प्रतीकात्मकता स्पष्ट कीजिए। मधुपर्क में प्रतीकात्मकता छिपी हुई है। इसमें बच्चे को जीवन देने वाले आत्मीयता की मिठास से युक्त माँ का प्यार दिया हुआ है। प्रश्न जय, कवि को छविमान क्या लगती है? उत्तर होगा, कवि को बच्चे की दंतुरित मुस्कान बहुत छविमान लगती है। प्रश्न छह, नन्हा बच्चा बाहर से आए कवि की ओर किस प्रकार देख रहा था? तो इसका उत्तर है, नन्हा बच्चा कवि को कनखियों से देखता है, वह उसकी ओर सीधा नहीं देखता है।